देश विदेश की सच्ची खबर, सच के साथ। आप देख रहे हैं NATIONAL INDIA NEWS.
Delhi के वार्ड नंबर 14 आजादपुर कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में बना आकाश सिनेमा अवैध तरीके से तोड़फोड़ कर PVR मॉल बनाया जा रहा है। कोई नक्शा प्लान नहीं, रिपेयरिंग का परमिशन लेकर पूरी बिल्डिंग को तोड़ दिया गया। लगभग 2000 गज सरकारी जमीन पर कब्जा किया जा रहा है, ग्रीन बेल्ट लगाया जा रहा है। सरकारी जमीन पर कब्जा, अवैध निर्माण अधिकारियों को करोड़ों की रिश्वत चढ़ाई जा रही है। कई शिकायतों के बाद भी नहीं हुई कार्रवाई। इस इलाके के निगम पार्षद Neha Aggrwal और MCD के अधिकारियों की मिलीभगत शिकायत के बाद भी Neha Aggrwal नहीं जागी। MCD अधिकारियों की करोड़ों की रिश्वत लेकर सो रहे हैं। अवैध निर्माण पर रोक आखिर कैसे लगेगी? केजरीवाल सरकार ने कहा मेरे विधायक मेरा निगम पार्षद बिल्डर माफिया पर लगेगा, रिपीट, पार्षद बिल्डर माफिया पर लगेगी लगाम, लेकिन उल्टा हो रहा है। निगम पार्षद और विधायक भ्रष्टाचार के दलदल में फंस चुके हैं। करोड़ों की रिश्वत चढ़ाई जा रही है। शिकायत के बाद भी बिल्डर माफिया के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई और चारों तरफ अवैध निर्माण चल रहा है। कोई कार्रवाई करने वाला नहीं है। आखिर मेरा विधायक मेरा निगम पार्षद का वादा गया कहाँ? मुख्यमंत्री केजरीवाल जी जरा ध्यान दीजिए, आंख खोलकर देखिए। भ्रष्टाचार का पाठ पढ़ाने वाले खुद भ्रष्टाचार के दलदल में फंस चुके हैं। करोड़ों की रिश्वत लेकर अवैध निर्माण चल रहा है। आपके ही निगम पार्षद Neha Aggrwal को कई शिकायतें देने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। अवैध निर्माण पर कोई लगाम नहीं लग पाई। अवैध तरीके से बन रहा आकाश सिनेमा पर कार्रवाई आखिर कब तक होगी? 2000 गज से ज्यादा सरकारी जमीन को कब्जा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई आखिर कब तक होगी? शिकायत होती रहेगी, अधिकारी और नेता दोनों रिश्वत के दलदल में काम करते रहेंगे। जनता के विधायक और निगम पार्षद को सही कामों के लिए चुना गया था, लेकिन केजरीवाल जी जरा ध्यान दें कि आपका ही विधायक और निगम पार्षद भ्रष्टाचार के दलदल में फंस चुके हैं। शिकायत के बाद भी यहाँ कोई कार्रवाई नहीं हो रही। आकाश सिनेमा में बन रहा PVR अवैध निर्माण पर सख्त कार्रवाई करे। देखना होगा कि NATIONAL INDIA NEWS की खबर के बाद अधिकारियों की नींद जाग रही है या फिर नहीं, नेताओं की नींद जाग रही है या फिर नहीं। जब तक अवैध निर्माण पर कार्रवाई नहीं होगी तब तक NATIONAL INDIA NEWS अपनी आवाज यूं ही बुलंद करता रहेगा। सरकारी जमीन को मुक्त करवाने के लिए NATIONAL INDIA NEWS हमेशा तैयार रहेगा। देखना होगा कि आखिर अधिकारी जाग रहे हैं या घंटी बजाकर उन्हें फिर से उठाना पड़ेगा।